पाकिस्तान को दुनिया की बेहतरीन क्रिकेट टीमों में से एक माना जाता है। सालों से यह एक ऐसी डरावनी टीम है जो दुनिया भर में लोगों की हवा निकाल देती है। कैच लेते ही सब खत्म, पाकिस्तान जीत गया। यह सबको डर लगता है और कभी-कभी वह किसी फॉर्मेट में नंबर वन रैंकिंग भी ले लेते हैं। तो फिर यह कैसे हुआ कि इतनी अच्छी टीम वर्ल्ड कप से बेइज्जत हो गई? टीम स्पिरिट और नेवर डाई एटीट्यूड क्यों और कहां खो गया है? यह है Born Cricketer और आज हम डिस्कस करेंगे Pakistani cricket के downfall को। पाकिस्तान ने क्रिकेट खेलना शुरू किया 1947 में और पहला अंतर्राष्ट्रीय मैच खेला। भारत की सिफारिश पर उन्हें टेस्ट स्टेटस मिला और तब से आगे बढ़ने का कोई रुख नहीं था। जल्दी ही उनका नाम मजबूत और अप्रत्याशित टीम के रूप में बन गया। क्रिकेटिंग वर्ल्ड डर गया था इस देश से और सही भी था। टीम ने जल्दी ही टेस्ट ग्रेड्स की तरह उभरने का नाम बनाया। 1975 विश्व कप में इनवाइट किया गया, लेकिन वे ग्रुप स्टेज से बाहर हो गए। यही थे वह दिन जब पाकिस्तान ओनल आउट हुआ 205 के लिए। लिली ने रिमार्केबल फिगर्स के साथ खेला, लेकिन जब उन्होंने कंसेक्यूटिव दो विश्व कप सेमीफाइनल्स तक पहुंचने का रिकॉर्ड बनाया, तब दुनिया को पता चला कि यह टीम किसी से कम नहीं है। और फिर आया 1992 का विश्व कप, जिसमें पाकिस्तान ने इमरान खान के कप्तानी में विश्व कप जीता और उन्हें कॉर्नर टाइगर्स भी कहा गया। वसीम अकरम का लेजेंडरी परफॉर्मेंस ने उन्हें विश्व कप जीतने में मदद की थी। लेकिन फिर आया 1999, जहां ऑस्ट्रेलिया के शेन वॉर्न ने उनको हरा दिया और विश्व कप ले लिया। फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी, जीत के 2000 एशिया कप को जीता। 2007 में टी बीस विश्व कप में रनर अप्स हुए और फिर 2009 में उसी ट्रॉफी को जीत लिया। 2011 ओडीआई विश्व कप थोड़ा सा डिसअपॉइंटिंग था, क्योंकि सेमीफाइनल्स में होस्ट इंडिया ने उनको हरा दिया। 2012 में एशिया कप जीता गया, लेकिन 2015 विश्व कप और 2016 टी ट्वेंटी विश्व कप में वह होस्ट ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के हाथों हार गए। 2017 चैंपियंस ट्रॉफी में तो धमाल मचाया, बिटर राइवल्स इंडिया को हराया और फाइनल में 158 रन से जीत ली। ये थे कुछ अच्छे पल, लेकिन अब आते हैं उनके downfall की तरफ। 2002 में चैंपियंस ट्रॉफी में ग्रुप स्टेज से बाहर हो गए, जो कि बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड था, क्योंकि उन्होंने अभी एशियन कप जीतने के बाद अच्छी परफॉर्मेंस दी थी। फिर 2003 में ओडीआई विश्व कप में भी ग्रुप स्टेज से बाहर हो गए, जो पहली बार था 1975 के बाद। 2004 में चैंपियंस ट्रॉफी में सेमीफाइनल्स तक पहुंच गए, लेकिन वेस्ट इंडीज ने उन्हें हरा दिया। फिर आया 2006, जब वह चैंपियंस ट्रॉफी में ग्रुप स्टेज से बाहर हो गए और 2007 विश्व कप में दो कॉन्सिक्यूटिव टूर्नामेंट्स में नॉकआउट तक नहीं पहुंच पाए। 2009 में आया एक अंधेरा दिन, जब श्रीलंकन क्रिकेट टीम पर अटैक हुआ, जिसमें 12 गनमैन ने बस पर हमला किया। इसमें नाइन लोग मारे गए और नाइन घायल हुए, जिसमें क्रिकेटिंग ग्रेड्स भी थे। इसके बाद पाकिस्तान को होस्टिंग राइट्स गए 2011 विश्व कप के लिए और कई होम सीरीज कैंसिल हो गई। प्लेयर्स को पाकिस्तान आने से डर लग गया, इस वजह से वे यूएई में मैच खेलने लगे। सरप्राइजिंगली यह ट्रेजेडी इमीडिएट असर नहीं दिखाया और अगले थ्री साल सॉलिड परफॉर्मेंस के साथ गुजरे। लेकिन 2013 में क्रैक्स दिखने लग गए, चैंपियंस ट्रॉफी में वे लास्ट में फिनिश किए।
फिर 2014 और 2016 के टी ट्वेंटी विश्व कप में भी ग्रुप स्टेज से बाहर हो गए, जो कि एक टॉप टी ट्वेंटी साइड के लिए बहुत बड़ा सेटबैक था। लेकिन 2017 चैंपियंस ट्रॉफी में वह इतना डोमिनेट किया कि फैंस को उम्मीद थी कि 2019 विश्व कप में भी अच्छा करेंगे। लेकिन वह ग्रुप स्टेज से बाहर हो गए और कैप्टन सरफराज को उनके डिसीजंस के लिए क्रिटिसाइज किया गया। 2021 और 2022 के टी ट्वेंटी विश्व कप में उनका परफॉर्मेंस थोड़ा सा सुधार गया। 2022 में फाइनल तक पहुंच गए, लेकिन एक शॉकिंग हार जिम्बाब्वे के खिलाफ उन्होंने सहा। क्रिकेट एक्सपर्ट्स को लगता है कि इसमें कुछ सीरियस प्रॉब्लम है और फैंस को बेहतर डिजर्व मिलता है। अब सवाल यह है कि क्यों ऐसे हो रहा है। कुछ कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज हैं, जैसे कि एथनिक नेपोटिज्म का केस, जिसमें पंजाब रीजन को ज्यादा चांस मिल रहे हैं। एक्स कैप्टन राशिद लतीफ ने यह भी क्लेम किया है कि प्लेयर्स को फाइव महीने से सैलरी नहीं मिली है। बॉलर डेनिश कनेरिया ने रिलीजियस डिस्क्रिमिनेशन का भी क्लेम किया है। लेकिन असली प्रॉब्लम्स का पता लगाने के लिए हमें बोर्ड, डोमेस्टिक सिस्टम और प्लेयर्स की तरफ देखना पड़ेगा। बोर्ड का बड़ा इश्यू है जो बड़े प्लेयर्स पर ज्यादा प्रेशर डाल रहा है, सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है और स्टेबल लीडर फाइंड नहीं कर पा रहा है। चेयरमैन का एटीट्यूड भी चेंज होता रहता है, जिसकी वजह से प्लेयर्स को अडेप्ट करने में मुश्किल होती है। दूसरी बड़ी प्रॉब्लम है डोमेस्टिक सिस्टम की, जिसमें स्टेबिलिटी नहीं है, पिचेस अच्छी नहीं है और टीम सिलेक्शन में भी प्रॉब्लम्स हैं। हर्षा भोगले ने कहा है कि domestic first class cricket standard नहीं है, जिसकी वजह से टैलेंट दूसरे कंट्रीज को चला गया है। और लास्ट लेकिन नॉट लीस्ट, प्लेयर्स खुद भी कुछ गड़बड़ कर रहे हैं। कैप्टनसी में सरफराज और बाबर आजम का इट फैक्टर मिसिंग है और फॉर्मर कैप्टन एफसी बॉल का कहना है कि स्पोर्टिंग कल्चर ड्रेसिंग रूम में नहीं है। प्लेयर्स इंडिसाइसिव और अफ्रेड दिख रहे हैं, स्पिन बॉलिंग टैलेंट भी कम है और फिटनेस इश्यूज भी क्लियर हैं। इन सभी कारणों से पाकिस्तान का downfall हुआ है और अब फैंस को बेहतर डिजर्व मिलता है। इस साइकिल को सुधारना पड़ेगा, नहीं तो केन्या जैसा हाल हो सकता है। नेवी होगा सोचना कि ये सब खुद ही ठीक हो जाएगा। फैंस को बेहतर चाहिए और एक्शंस लेने पड़ेंगे।